यह एक यादगार दीन है, लेकिन साथ साथ देश के लिए भी यह बहुत अइतिहासिक दिवस है। वर्तमान स्वरुप में स्विकार किया गया था। इस महत्वपूर्ण दिन आप सभी को सरकारी सेवा के लिए ज्वाइनिंग लेटर मिलना, यह अपने आप में बहुत बड़ी प्रेरणा है। आपको हमेशा तिरंगे की आन, बान, शान बढ़ाने के लिए काम करना है। देश का नाम रोशन करके दिखाना है। आजहदी के अमरित महोत्सों में जब देश विक्सित होने के लक्ष पर काम कर रहा है। आपका सरकारी नोकरी में आनगा यह बहुत बड़ा अउसर है। यह आपके परिश्रम का परनाम है। मैं नियुक्ती पत्र पाने वाले सभी युवाओं को और आपके परिवार जनों को भी बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ। बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ। साथियों आजहादी के इस अमरित काल में सभी देश्मास्यों ने अगले पटीस वर्ष में भारत को विक्सित भारत बनाने का संकल्प लिया है। आप सभी के साथ ही भारत के लिए भी ये अगले पटीस साल जैसे आपके जीवन में अगले पटीस साल महत्वपुन हैं। वैसे ही भारत के लिए अगले पटीस साल बहुत ही एहम है। आज दुनिया में भारत के प्रती जो विश्वास बना है। भारत के प्रती जो आकर्शन बना है। आज भारत की महत्ता बनी है। हम सब को मिल करके इसका पूरा लाब उठाना है। आपने देखा है कि भारत सिरफ नव वर्षों में दुनिया की दसवे नंबर की अर्थववस्ता से पाँचवे नंबर की अर्थववस्ता बन गया है। आज हर एक्सपर्ट ये कह रहा है कुछी वर्षों में भारत दुनिया की टॉप थ्री एकोनोमी आ जाएगा। टॉप थ्री एकोनोमी में पहुंचना ये भारत के असामान्य सिद्धी बनने वाला है। यानि हर सेक्टर में रोजगार के अवसर भी बढ़ने वाले हैं। और सामान्य नागरिक की आए भी बढ़ने वाली है। हर सरकारी कर्मचारी के लिए भी इससे बढ़ा कोई अवसर नहीं हो सकता है। इससे बढ़ा कोई महत्वपन समय नहीं हो सकता है। आपके फैसले, आपके निर्णय, देश हित में, देश के विकास को गती देने वाले होंगे ही ये मेरा विश्वास है। लेकिन ये मौका, ये चुनोती, ये अवसर, सब कुछ आपके सामने है। आपको इस अमरित कान में देश सेवा का बहुत बड़ा, वाकई बड़ा अभुत्पुर्व अवसर मिला है। देश के लोगों का जीवन आसान हो, उनके जीवन से मुष्टिले समापत हो, ये आपकी प्राथिक्ता होनी चाहिए। अब जिस भी विभाग में नियुकत हो, जिस भी शहर या गाउं में हो, हमेशां इस बात का धान रखियेगा, कि आपके कारियों से जन सामान्य की कठिनाईया कम हो, मुसिबते दूर हो, इज अफ लिविंग भड़े, और साथ साथ पचीज साल के अंदर अंदर देश को विख्षिज भारत बनाने के सपने के भी अनुकूल हो। कई बार आपका एक छोटा सा प्रयास किसी के लिए कई महिनों का इंतजार समाप्त कर सकता है, उसका कोई बिगड़ा काम बना सकता है। और आप मेरी एक बात जरूर याद रखिएगा। जनता जनारदन इस्वर का ही रूप होती है। जनता से मिलना वाला आशिरवाद, गरीब से मिलना विला आशिरवाद, बगवान के आशिरवाद के बराबरी ही होता है। इसलिए आप दूसरों की मदद की भावना से, दूसरों की सेवा की भावना से काम करेंगे, तो आपका यश्वी बढ़ेगा, और जीवन की जो सबसे बड़ी पूझी होती है संतोष, वो संतोष वही से मिलने वाला है। साथियों, आज के इस कारकब में बैंकिंग सेक्टर के काफी लोगों को नियुक्ति पत्र मिल रहे हैं। अर्थ ववस्ता के विस्तार में हमारे बैंकिंग सेक्टर की बहुत बड़ी भूमिका होती है। आज भारत उन देशों में से एक है जहां का बैंकिंग सेक्टर सबसे मजबुत माना जाता है। लेकिन नव वर्ष पहले ऐसी स्थिती नहीं थी। जब सत्ता का स्वार्थ राष्ट हित पर हावी होता है। तब कैसी बरबादी होती है। कैसा विनास होता है। देश में कई उधारण है। यह हमारे बैंकिंग सेक्टर ने तो पिछली सरुकार के दोरां यह बरबादी को देखा है, जेला है, अनुभव किया है। आप लोग आजकल तो डिजिटल यूग है, मोबाइल फोन से बैंकिंग का सेवाएं लेते हैं, फोन बैंकिंग करते हैं, लेकिन आज से नौ साल पहले जो सरकार थी ना, उस समय यह फोन बैंकिंग का कलपना ही अलग थी। रिवाज ही अलग था, तरीके अलग थे, इरादे अलग थे, उस समाने में उस सरकार में यह फोन बैंकिंग मेरे आपके जैसे सामाने नागरीकों के लिए नहीं था, देश के 140 क्रोड देश वास्चों के लिए नहीं था, उस समय एक खास परिवार के करीबी कुछ ताकतवर नेता, बैंकों को फोन करके, अपने चहेतों को, हजारों करोड रुपिये का लोन दिलवाया करते थे, यह लोन कभी चुकाया नहीं जाता था, और कागजी कारवाई होती थी, एक लोन को चुकाने के लिए, फिर बैंक से फोन करके, दूसरा लोन, दूसरा लोन चुकाने के लिए, फिर तीसरा लोन दिलवाना, यह फोन बैंकिंग गोटाला, पहले की सरकार के, पिछली सरकार के, सबसे बड़े गोटालों में एक था, पहले की सरकार के इस गोटाले की बज़र से, देश की बैंकिंग व्यवस्ता की कमर तूट गई थी, 2014 में, आप सब ने हमें सरकार में आकर के, देश की सेवा करने का मोका दिया, 2014 में सरकार में आने के बाद हमने, इस तिती से बैंकिंग सेक्टर, और देश को मुसिबतों से निकालना, एक के बाद एक कदम उठा करके काम शुरू किया, हमने सरकारी बैंकों के मेनेजमेंट को ससक्त किया, प्रोफेशनलिजम पर बल दिया, हमने देश में छोटे छोटे बैंकों को जोड़कर, बड़े बैंकों का निर्मान किया, हमने सुनिशित किया, कि बैंक में सामान्य नागरिक की पांच लाख रुपिय तक की राशी कभी न डुबे क्योंकि बैंकों के प्रती सामान्य नागरिक का विश्वास पक्ता करना बहुत जरूरी हो गया था क्योंकि कई कोपरेटिव बैंक के डूबने लगी थी सामान ने मानवी की मेहनत का पैसा डूब रहा था और इसलिए हमने एक लाग से उसको सीमा पांच लाग कर दी ताकि 99 परसंट नागरिकों को उनकी मेहनत की कमाई का पैसा वापिस मिल सके सरकार ने एक और महत्वपन कदम उठाया बैंक रप्सी कोड जैसे कानून बनाई ताकि अगर कोई कमपनी किसी ने किसी कारण से बंद होती है तो बैंकों को कम से कम नुक्सान हो इसके साथ ही हमने गलत काम करने वालों पर सिकंजाबी कसा बैंकों को लूटने वालों की संपति जब तक कर लिए आज परणाम आपके सामने हैं जिन सरकारी बैंकों की चर्चा हजारों करोड के नुक्सान के लिए होती थी एंपिय के लिए होती थी आज उन बैंकों की चर्चा रिकॉर्ड प्राफिट के लिए हो रही हैं साथियों भारत का मजबूत बैंकिंग सिस्टम और बैंक के प्रत्यक कर्मचारी उनका काम पिछले नौ साल में सरकार के विजन के अनुकुल जो उनकोंने काम किया है वो हम सभी के लिए गर्व का विशे है बैंक में काम करने वाले सभी मेरे कर्मचारी भाई बहनों ने इतनी महनत की संकट मेंसे बैंकों को भार लाए देर्थ के अर्थमद्वंद्रे विकाश में अग्रसर होकर के भुमिकाने भाई और इन बैंक करमचारियों ने बैंक के लोगों ने कभी भी मुझे और मेरे विजन को न नकारा न निराश किया मुझे आद है जब जनदन योजना शुरू हुई तो जब पुरानी सोच वाले लोग थे वो मुझे सवाल पूछते थे गरीब के पाथ तो पैसे नहीं वो बैंक खाता खोल के क्या करेगा बैंक को पे बढ़लन बढ़ जाएगा बैंक का कर्मचारी कैसे काम करेगा भाती भाती के निराशाय फ्यालाई गए थी लेकिन बैंक के मेरे साथियों ने गरीब का जनदन खाता खुले इसके लिए दिन रात एक कर दिया जुग्गी जुपड़ी में जाते थे बैंक के कर्मचारी लोगों के बैंक के खाते खुलवाते थे अगर आज देश में करीब पचांस करोड जनदन बैंक खाते खुले हैं तो इसके पीछे बैंक में काम करने वाले हमारे कर्मियों का परिशम है उनका सेवाभाव है यह बैंक कर्मियों की मेहनत है जिसकी वेज़े से सरकार कोरोना काल में करोडों महिलाओं के बैंक खातों में सीधे पैसे ट्रांसपर कर पाई साथियों कुछ लोग पहले ये भी गलत आरोब लगाते हैं और लगाते रहे कि हमारे बैंकिंग खेट्र में असंगटिक खेट्र के लोगों को मदद करने के लिए कोई व्यवस्ताई नहीं है पहली की सरकारों में क्या हुआ वो तो आप बली बाती जानते हैं लेकिन 2014 के बाद स्थिती ऐसी नहीं है जब सरकार ने मुद्रा योजना के माध्यम से नव जमानों के बिना गरंटी लोन देरे की ठानी तो बैंक के लोगों ने इस योजना को आगे बढ़ाया जब सरकार ने महिला सेल्फ हेल्फ गृप्स के लिए लोन एमाउंट को डबल कर दिया तो ये बैंक के करमचारी ही थे जिन्नों ने जादा से जादा से जादा सेल्फ हेल्फ गृप्स को आर्थिक मदद पहुचाई जब सरकार ने कोविड काल्ब हैं मसमी सेक्टर को मदद करने का फैसला लिया तो ये बैंक करमचारी ही थे जिन्नों ने जादा से जादा रण देकर मसमी सेक्टर को बचाने में मदद की और डेड़ करोड से जादा उद्वियों का जिसका रोजगार जाने की संभावना थी उछ छोटे छोटे उद्यागों को बचा करके डेड़ करोड से जादा लोगों का रोजगार भी बचाया जब सरकार ने किसानों के बैंक खाते में सीधे पैसे भेजने के लिए प्रधान मंत्री किसान सम्मान निदी योजणा शुरू की तो ये बैंक करमी ही है जिनों ने इस योजणा को टेकनोलोजी की मदद से सफल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी जब सरकार ने रहड़ी पट्री और ठेले वालों के लिए जो फुटपांथ पर बैठ करके अपने माल बेचते हैं छोटी सी लौरी लेकर के माल बेचते हैं उनके लिए एक स्मनी दी योजणा सुरू की तो ये हमारे बैंक करमी हैं जो अपने गरीब भाई बहनों के लिए इतनी महनत कर और कुछ बैंक ब्रांच ने तो ऐसे लोगों को ढून ढून करके बुला बुला करके उनका हाथ पकड़ करके इन रेडी पट्री वालों को लोन देने के लिए काम किया है आज हमारे बैंक कर्मियों की मेहनत की बज़े से ही पचास लाज से जादा रेहडी पट्री ठेले वालों के उनको बैंक से मदद मिल पाई है मैं हर बैंक कर्बचारी की सरहाना करता हूँ उनका अभिनन्न करता हूँ और आप लोग भी अब जब बैंकिंग सेक्टर में जूड रहे हैं तो एक नई उर्जा जुड़ेगी नया विस्वास जुड़ेगा समाज के लिए कुछ करने की एक नई भावना प्यादा होगी पुराने लोगों जो परिश्रम कर रहे हैं उसमें आपका परिश्रम जुड जाएगा और मुझे पक्का भी स्वास है कि हम बैंकिंग सेक्टर के मात्यम से गरीब से गरीब तक के को मद्बूत बनाना चाहते हैं उसमें आप लोग आज ये निवक्ति पत्र के साथ ही संकल्प पत्र लेकर के जाएंगे साथियों जब सही नियत से फैसले लिये जाते हैं सही निती बनाई जाती है तो उसके परणाम भी अधुद होते हैं अभुद्पुर्व होते हैं इसका प्रमान एक प्रमान अभी कुछी दिन पहले देश ने देखा है निती आयोक की रिपोर्ट में आया है कि सिर्फ पांच साल के भीतर ही भारत में साड़े तेरा करोड भारतिय गरीबी रेखा से उपर आ गए हैं भारती इस सफलता में सरकारी कर्मचारियों की भी मेहनत रही हैं गरीबों को पक्का घर देनी की योजना हो गरीबों के लिए सावचालाय बनाने की योजना हो गरीबों के घर में बिजली कनेक्शन देने की योजना हो एसी अनेकों योजनाओं को हमारे सरकारी कर्मचारी ही गाउं गाउं गर गर जन सामान्य तक लेकर गए जब ये योजनाएं गरीब तक पहुँची तो गरीबों का मनोबल भी बहुत बड़ा विश्वास पादा हुआ ये सफलता इस बात की पती है कि हम मिलकर भारत से गरीबी दूर करने के प्रयास बढ़ाएं तो भारत से गरीबी पूरी तरह से दूर हो सकती है और इसमें निश्चित तोर पर देश के हर सरकारी कर्मचारी की बहुत बड़ी भूमी का है गरीब कल्याण की जो भी योजनाएं आपको खुद भी उनके प्रती जागरत रहना है और जनता को भी उसे जोड़ना है साथियों भारत में कम होती गरीबी का एक और पक्ष है कम होती गरीबी के बीच देश में नियों मिडल कास का लगातार विस्तार हो रहा है इससे रोजगार के नए आउसर बन रहे भारत में बढ़ते नियों मिडल कास की अपनी डिमांड से हैं अपनी अकांशा है इस दिमांड की पूर्ति के लिए आज देश में बड़े पैमाने पर मैनुफेक्टरिंग हो रही है आज जब हमारी फेक्टरियां हमारे उद्ध्यों रिकॉर्ड उत्पादन करते हैं तो उसका लाब भी सबसे अधिक हमारे युवाओं को होता है आज कल आप देखिये आए दिन किसी नए रिकॉर्ड की चर्चा होती है नए एच्विमेंट की चर्चा होती है भारत से रिकॉर्ड मुबाइल फोन एक्सपोर्ड हो रहे हैं भारत में इस साल के पहले छे महिने में जितनी कारों की विक्री हुई है वो भी उत्सा बढ़ाने वाली हैं इलेक्ट्रिक विकल्स की भी भारत में रिकॉर्ड विक्री हो रही हैं ये सब देश में रोजगार बढ़ा रहे हैं रोजगार के अवसर बढ़ा रहे हैं साथियों भारत के टैलेंट पर आज पूरी दुनिया की नजर है दुनिया में अनेक विक्सित अर्थ वबस्ताओं में लोगों की उम्र तेजी से बढ़ रही हैं सीनियर सिटिजन से दुनिया के कई देश विपूल संख्या से भरे हुए हैं युवाद पीडियों के हां कम होती जा रही हैं काम करने वाली आबादी घट रही है इसलिए ये समय भारत के युवाओं के लिए बहुत मेहनत करने का है अपनी स्कील अपनी ख्षमताओं को बढ़ाने का है हमने ये देखा है कि भारत के आईटी टेलेंट की डॉक्टरों की नर्सों की और हमारे गर्प कंट्रीज में तो कंस्रक्शन की दुनिया में काम करने वाले हमारे साथियों की कितनी डिवाण रही है भारतिय टेलेंट की इज़्जत हर देश में हर सेक्टर में लगातार बढ़ रही है इसलिए पिछले नव वर्षों में सरकार का बहुत बड़ा फोकस स्किल डेवलोप्मेंट पर रहा है पी एम काउशल विकास योजना के तहत लगबग देड़ करोड युवाओं को ट्रेनिंग दी जा चुकी है सरकार तीस थर्टी स्कील इंडिया इंटरनेशनल सेंटर भी सापित कर रही है ताकि हमारे उवा ग्लोबल आपर्चुनिटी के लिए तयार हो सके आज देश भर में नए मिडिकल कॉलेज नई आईटी आईज नई आईटी टेक्निकल इंस्टिटूट्स बनाने का भी अभ्यान जोरों पर चल रहा है दो हजार चबुदा तक हमारे देश में करीब तीन सो अस्टी मेडिकल कॉलेज ही थे पिछले नव वर्सों में ये संख्या साथ सो से अधिक हो चुकी है इसी प्रकार नर्सिंग कॉलेजों में भी बहुत बड़ी बढ़ोत्री हुई है ग्लोबल डिमांड को पुरा करने वाली स्किल्स भारत के युवाओं के लिए लाखों नए अवसर बनाने जा रही है साथियों आप सभी एक बहुती पॉजिटिव माहोल में सरकारी सेवा में आ रहे हैं अब आप पर भी देश की इस पॉजिटिव सोच को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी है आप सभी को अपनी आकांचाओं को भी विस्तार देने का प्रयास करना चाहिए नई जिम्मेदारियों से जुड़ने के बाद भी आप सीखने और सिल्फ डेवलप्मेंट की प्रक्रिया को जारी रख लें आपकी मदद के लिए सरकार ने ओन लाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म आई गौड कर्मयोगी तैयार किया है मेरा आप सबसे आगर हैं कि इस सुविधा का जादा से जादा लाब उठाने का प्रयास करें एक बार फिर मैं आपको आपके परिवार के लोगों को इस नई जिम्मेवारी के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और इस नई जिम्मेवारी एक आरंब बिंदु है आप भी जिंदगी की अनेक नई उचाईयों को प्राप्त करें आपके माद्यम से जहां भी आपको सेवा करने का मोखा मिले देश का हर नागरी अपने सपनों को पूरा करने के लिए आपके कारान बहुत नई ताकत को प्राप्त करें आप अपने हर सपनों को पूरा करें संकल्प को पूरा करें इस जिम्मेबार को बख़ुवी निभाएं इसके लिए मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत सुपकामनाएं हैं बहुत बहुत धनेवार तो यहां पर आप प्रधानमंत्री को सुन रहेते हैं प्रधानमंत्री ने आज सतर हजार युवाओं को नियुक्ती पत्र सौपा है और इस दोरान प्रधानमंत्री ने कई बाते की जिसमें बैंकिंग के लोगों को क्योंकि ये नियुक्ती पत्र सौपा गया है तो उन्होंने ये भी कहा कि देश की पॉजिटिव सोच को अब आगे बढ़ाने की आप पर जम्यदारी है जल्द ही भारत टॉप थ्री एकॉनमी में होगा और भारत के प्रती लोगों का बाहर द